Hello friends, welcome back to my YouTube channel. और आज हम सीखेंगे ये पता करना कि कौन सा ratio बड़ा है, फाइव ratio एट बड़ा है या फोर ratio फाइव बड़ा है। क्वेश्चन इस तरह से होगा, which ratio is greater, greater means बड़ा है। ओके, तो इसके लिए सिंपल सबसे पहले क्या करना है, हमने जो ratio है उसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखना है। तो ये फाइव ratio एट को मैंने पहले भी बताया आपको कि हम ratio को फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो फाइव ओवर एट, ओके, और इस वाले को लिखेंगे फाइव सॉरी फोर बाय फाइव। अब ये दो फ्रैक्शंस हैं, अब आपको पता करना है कि इन दोनों फ्रैक्शंस में से कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है। तो ये आपने फ्रैक्शंस में सीखा हुआ है। सबसे आसान तरीका है क्रॉस मल्टीप्लाई। इस तरह से नीचे से ऊपर की ओर आपने मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई बहुत ध्यान से करना है, कुछ बच्चे गलत मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, ऊपर से नीचे करते हैं तो गलत हो जाता है। ओके, सो डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर की ओर, तो यहाँ एट फोर जा थर्टी टू, तो इस साइड पे लिखेंगे हम थर्टी टू। ओके, और यहां से करेंगे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर मिस्टेक होती है, कुछ बच्चे इस तरह से करते हैं, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इस साइड लिख लेंगे तो वो गलत हो जाएगा। तो आपको ध्यान देना है कि नीचे से ऊपर की ओर आपने मल्टीप्लाई करना है। नीचे से ऊपर करेंगे और यहाँ लिखेंगे, यहाँ नीचे से ऊपर की ओर मल्टीप्लाई करेंगे और इस साइड पे लिखेंगे। अब कंपैरिजन हम इन दोनों नंबर्स का करेंगे, ठीक है। सो ट्वेंटी फाइव एंड थर्टी टू में से कौन सा नंबर बड़ा है? आप जानते हैं थर्टी टू बड़ा है, इसलिए क्योंकि थर्टी टू बड़ा है तो ये वाला फ्रैक्शन बड़ा होगा, और ये फ्रैक्शन बड़ा है तो ये फ्रैक्शन आया था इस ratio से, इससे बना था ये, तो इसलिए ये वाला ratio बड़ा है। तो आप लिखेंगे four ratio five is greater. Next question is nine ratio eleven और इलेवन ratio नाइन। तो सबसे पहले इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लेते हैं, nine over eleven and eleven over nine, इसे हमने लिख दिया इलेवन ओवर नाइन। अब यहां पर हम चाहें तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें, जैसे हमने पिछले वाले क्वेश्चन में किया, उससे भी करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। यहाँ पर तो हम देख के बता सकते हैं कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है और कौन सा ratio बड़ा है। तो कैसे देखेंगे, इसके लिए हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे फ्रैक्शंस को। हमने फ्रैक्शंस में पढ़ा है, ये कौन सा फ्रैक्शन है, नाइन ओवर इलेवन, जिसका न्यूमरेटर यानी कि ऊपर वाला नंबर छोटा होता है, नीचे वाला नंबर बड़ा होता है, इसे हम प्रॉपर फ्रैक्शंस कहते हैं। और जो प्रॉपर फ्रैक्शंस होते हैं उनकी वैल्यू हमेशा वन से छोटी होती है। इस तरह से इनकी वैल्यू हमेशा वन से छोटी होती है प्रॉपर फ्रैक्शंस की। और जो इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस होते हैं, जिनका जो न्यूमरेटर है यानी कि ऊपर वाला नंबर बड़ा होता है और नीचे वाला डिनोमिनेटर छोटा होता है, ऐसे फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहते हैं और इनकी वैल्यू हमेशा वन से बड़ी होती है। तो इसकी वैल्यू वन से बड़ी है, this fraction is greater than one. Okay, अब इसका क्या करते हैं हम, इसे हम मिक्स कितनी बड़ी है इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। हमेशा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में चेंज किया जाता है। वैसे तो आपको यही पे पता चल गया, इसकी वैल्यू वन से छोटी, इसकी वैल्यू वन से बड़ी है, इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन बड़ा है और ये फ्रैक्शन बड़ा है तो ये वाला ratio बड़ा है। ओके, तो चलिए इसे हम चेंज करते हैं मिक्स फ्रैक्शन में, उससे भी आप समझ पाएंगे कि ये कितना बड़ा है। सो, इसे हम मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन वन ज़ा नाइन और इलेवन में से नाइन माइनस होते हैं, टू बचते हैं, टू ओवर डिनोमिनेटर वैसे ही आएगा नाइन, तो ये हो गया वन टू बाई नाइन। तो इस तरह से ये वाला जो फ्रैक्शन है इसमें चेंज हो गया। तो अब आप देखेंगे ये नाइन ओवर इलेवन है, इसे हम लिख लेते हैं नाइन ओवर इलेवन और कंपैरिजन कर दें वन टू बाई नाइन। तो यहाँ पर थोड़ा सा इमेजिन करते हैं एक चॉकलेट को। अगर हम एक चॉकलेट लें तो ये एक चॉकलेट के इलेवन पार्ट्स में से नाइन पार्ट्स हैं और यहाँ पर एक चॉकलेट तो ये पूरी है, ये पूरी चॉकलेट है और ये है दूसरी चॉकलेट के नाइन पार्ट्स में से टू पार्ट्स। तो यहाँ पर एक चॉकलेट एक्स्ट्रा है और एक पार्ट्स में है, तो इसका मतलब यहाँ पर ये वाला जो फ्रैक्शन है ये बड़ा है, ये फ्रैक्शन बड़ा है तो ये फ्रैक्शन बड़ा है और ये फ्रैक्शन बड़ा है तो ये वाला ratio बड़ा है। तो आप लिखेंगे eleven ratio nine is greater. So इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि कौन सा ratio बड़ा है और कौन सा छोटा है। सो स्टूडेंट, आपको अपनी पुरानी नॉलेज जो भी आपने पहले सीखा हुआ होता है, हमने फ्रैक्शंस पहले पढ़े हैं, सो फ्रैक्शंस को आपने भूलना नहीं है। इवन कुछ भी आपने पीछे जो कुछ सीखा है उसे भूलना नहीं है, क्योंकि वो आगे फिर से काम आता है। जैसे यहाँ पर ratio में फिर से फ्रैक्शंस आ गए हैं, proper fraction, improper fraction, mix fractions, okay, और उनका कंपैरिजन, तो ये सब आप दोबारा से सीख रहे हैं। तो जिसने फ्रैक्शंस में अच्छे से सीखा है उसके लिए ratio सीखना मुश्किल नहीं है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, आपने इससे कुछ सीखा हो, कुछ रिवाइज किया हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।